तो आल्हा उदल की शौर्य नगरी महोबा की ये चरखारी विधानसभा है और यहाँ पर इस वक्त हमारे साथ में मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी से निवर्तमान विधायक डॉक्टर ब्रजभूषण राजपूत जी। काफ़ी लोकप्रियता इनकी यहाँ पर है और दूसरी बार एक बार फिर से राजनीतिक संग्राम में दांव आजमाने के लिए यहाँ पर आए हैं। सर, पाँच साल का वक्त बीत चुका है, अ, ऐसे में कई काम हुए, कौन कौन से ऐसे काम हुए जो आपकी तरफ से किए गए क्षेत्र के विकास के लिए, विधानसभा के लिए?
जय बुंदेलखंड। आ, मेरी चरखारी विधानसभा जो कि बुंदेलखंड की बहुत पिछड़ी विधानसभा मानी जाती थी, तो चरखारी अपनी विधानसभा में, जैसे हमारे चरखारी आप नगर में खुद ही आए होंगे, देखा होगा, यहाँ टूरिज़्म के लिए तैयार किया गया है, यहाँ के मंदिरों में सौंदर्यीकरण किया गया है, यहाँ का जो गोवर्धन जी का पार्क है वहाँ पे आ, उसको बनाया गया है और यहाँ पे मिनी स्टेडियम भी बन रहा है। यहाँ की बहुत पुरानी मांग थी कि मदारन देवी माता का जो पूरे क्षेत्र का आस्था का केंद्र है, वो सड़क वन विभाग के होने के कारण नहीं बन पा रही थी, तो जिसका हम लोगों ने बड़ी मेहनत करके आ, तो उसका भी सड़क बनवाने का काम किया है। तो अगर आ, मेरी विधानसभा क्षेत्र में आ, एक भी खेल मैदान नहीं था किसी गांव में। विधायक बनने के बाद मैंने सत्रह गांवों में खेल मैदान बनवाने का काम किया। मेरे यहाँ विधानसभा में एक भी जिम नहीं थी, ओपन जिम नहीं थी। आज हमारी विधानसभा में चरखारी में व्यायामशाला है, बेला ताल में बनवाने का काम किया है, पनवाड़ी में बनवाने का काम किया है, सूपा में ओपन जिम बनवाने का काम किया है, लाड़पुर में जो है ओपन जिम बनवाने का काम किया है, गौरारी में खेल मैदान बनवाने का काम किया है। इसके बाद हमारे यहाँ पे विवाह घर नहीं थे, तो हमने जो है अपनी विधानसभा क्षेत्र में सैंतालीस विवाह घर बनवाने का काम किया है। ऐसी कई सड़कें थीं जिन सड़कों के नाम पर धरना प्रदर्शन हुआ, लोग विधायक बने, मंत्री बने, मगर वो सड़कें नहीं बनवाई गईं। हमने ऐसी सड़क रेवई से चंदौली मार्ग बनवाने का काम किया, कुड़ार वाली सड़क बनवाने का काम किया, जरौली की सड़क बनवाने का काम किया। ऐसी कई सड़कें हैं जिनको हमने बनवाने का काम किया है। इसके बाद में हमारे यहाँ की एक सड़क है चरखारी से राट की, तो मेरी विधानसभा की क्षेत्र की सीमा की वो सड़क है, वो वो उसका बनवाने का काम किया। चरखारी से सूपा वाली सड़क बनवाने का काम किया। आप हरपालपुर से महोबा आइए, वो एक बड़ी सड़क बनवाने का काम किया। कुलपहाड़ से आप अजनर जाइए, वो सड़क बनवाने का काम किया। तो सड़कों का पूरी विधानसभा में जाल फैलाया और गांवों में साढ़े तीन सौ सड़कें बनवाने का काम किया।
हमारे चरखारी में पुस्तकालय नहीं था, पुस्तकालय बनवाने का काम किया। अपने व्यक्तिगत व्यय से, अपने पैसे से अपनी विधानसभा के नौजवानों को पुलिस और आर्मी में पहुंचाने के लिए फिजिकल एकेडमी शुरू की और इन इस कार्यकाल में सैकड़ों नौजवानों की और बहनों की पुलिस और आर्मी में नौकरियां भी मिली हैं। आप अगर चाहेंगे उसकी सूची उपलब्ध करा दूंगा, आप उनसे मिल भी सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे यहाँ वो नौज जिनके पास पैसा नहीं है, किसी गांव के हैं, वो यहाँ रहना चाहते तो यहाँ फ्री रहना खाने तक की हमने व्यवस्थाएं दी। और कुलदीप भटनागर जी जो कारगिल योद्धा हैं, वो उन नौजवानों को प्रशिक्षण देते हैं। इसके बाद हम लोगों ने जो है अपनी विधानसभा क्षेत्र में जो हमारे यहाँ धौसा मंदिर है, बहुत फेमस मंदिर है, 1200 साल पुराना मंदिर है, उसका सौंदर्यीकरण करवाने का काम किया है।
डॉक्टर ब्रजभूषण राजपूत एक लोकप्रिय नाम है, लोग भरोसा करते हैं, तो ऐसे में कई ऐसे काम होंगे जो बीते पाँच सालों में नहीं हो पाए होंगे।
हाँ,
तो अब क्या नए लक्ष्य हैं, क्या नई उम्मीदें हैं, जनता इस बार मौका दे रही है तो क्या आगे उनके लिए हो?
देखिए, बुंदेलखंड मेरे यहाँ पर, यहाँ मेरी विधानसभा में 90% किसान भाई हैं और यहाँ का किसान आर्थिक रूप से कमज़ोर है। उसका कारण है कि यहाँ प्रत्येक वर्ष दैवी आपदा आती है। तो मैंने जैसे विधायक बना 2018 में, अठारह में दैवी आपदा आई, ओलावृष्टि हो गई, हमने 48 घंटे में जो है मुआवजे का पैसा किसान भाइयों के खाते में पहुंचाया। फिर 2019 में सूखा आ गया तो हमने सबसे पहले चरखारी को सूखा घोषित करा के फिर मुआवजा दिलवाने का काम किया। फिर कोविड आ गया, फिर हमने विधायक निधि लगा के अपने यहाँ के लोगों को बचाने के लिए, आप पता कर लीजिएगा, चरखारी में कोविड की व्यवस्था सबसे अच्छी थी। चरखारी जबकि एक छोटा सा जगह है, यहाँ पर छतरपुर, टीकमगढ़, हरपालपुर, नौगांव, झांसी तक से आके लोगों ने यहाँ पे उपचार लिया। इसके बाद फसल बीमा, लोगों के बीमा तो होते थे, मगर कभी आज़ादी से लेके अब तक कभी किसी ने बीमा कंपनियों ने किसानों को क्लेम नहीं दिया। हमने अपनी कार्यकाल में अपनी विधानसभा के किसान भाइयों को एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए बीमा का क्लेम दिलवाने का काम किया है।
डॉक्टर साहब, अगर बात करें फिलहाल समाजवादी पार्टी की 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर, तो जिस तरीके से 300 यूनिट बिजली फ्री और पाकिस्तान को भारत का मित्र बताना, तो क्या लगता है ये सारी बयान, ये सारी चीज़ें कहीं चुनौती के रूप में सामने तो नहीं आएंगी?
नहीं, मैं एक पुनः एक बार आप,
जिस तरीके से समाजवादी पार्टी की ओर से 300 यूनिट बिजली फ्री की बात कही जा रही है, पाकिस्तान को मित्र बताया जा रहा है, जिन्ना की बात की जा रही है, तो कहीं इस तरह की बातें जो है वो चुनौती के रूप में सामने तो नहीं आएंगी आप?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल कोई चुनौती ही नहीं है। लोग UttarPradesh के लोग जानते हैं कि जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो बिजली गुल थी, बिजली आती ही नहीं थी और बुंदेलखंड में तो बिजली मिलती ही नहीं थी। यहाँ तो दो तीन घंटा अगर मिल जाती थी बड़ी बात होती थी। आप पता कर लीजिएगा, मेरा मैं मैंने ही कई बार धरना प्रदर्शन आमरण अनशन तक बिजली को लेकर किया। मेरे ऊपर समाजवादी पार्टी के की सरकार में मुकदमे भी लगे हुए हैं, उसी की वजह से मैं जेल में भी रहा है। तो ये ज, जिस सरकार में बिजली ही नहीं आती है तो वो यूनिट फ्री देंगे क्या? तो UttarPradesh के लोग जानते हैं बिजली अगर मिली है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में मिली है। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जो है, जो बढ़े हुए बिजली के बिल आते थे, मतलब पहले बिजली भी नहीं आती थी और बिल बड़े-बड़े आते थे, और हमारी सरकार में बिजली भी दे रहे हैं और बढ़े हुए बिलों को भी हम लोगों ने ठीक करने का काम किया। और जो जिन्ना से प्यार करते हैं, पाकिस्तान से प्यार करते हैं, भगवा से नफरत करते हैं, उनको UttarPradesh की जनता सबक सिखाने का काम करेगी। आप देखिएगा, नया इतिहास रचेगा। UttarPradesh में कभी किसी ने दोबारा मुख्यमंत्री नहीं बने, मगर योगी जी UttarPradesh के पहले ऐसे मुख्यमंत्री बनेंगे जो दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे।
अच्छा, बुंदेलखंड का ये इलाका है, पानी को लेकर लंबे लंबे समय से समस्याएं रहती हैं, क्या इस दिशा में कुछ काम हुआ या आगे होगा?
बहुत अच्छा काम हुआ है। हर घर नल और हर खेतों में पानी पहुंचाने का अगर कोई काम कर रहा तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हो रहा है। आप किसी भी गांव में चले जाइए, काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। और ये तो कभी किसी ने सोचा ही नहीं था कि हर खेत तक पाइपलाइन जाएगी। हमारे बड़खेड़ा क्षेत्र में जाइए, एक डेमो कार्य चल रहा है जिसमें लगभग 25 गांवों में हर खेत तक पाइप के माध्यम से पानी पहुंचाने का काम कर रहे हैं। कई बार सपा सरकार आई, बसपा सरकार आई, हमारे यहाँ की एक अर्जुन साहेब परियोजना थी, मगर वो पूरी नहीं हो रही थी, वो पूरी नहीं हो रही थी। हमारी सरकार बनते ही उस परियोजना को शुरू कर दिया हमने। तो मैंने संकल्प लिया है कि किसान भाइयों की फैक्ट्री, जो उनके खेत, उनकी फैक्ट्री तो उसे मजबूत करना है, क्योंकि चार लाख पाँच लाख रुपए ट्यूबवेल लगवाने के लिए किसान भाइयों का पैसा लग जाता है और छः महीने से पहले उन्हें खम्मा, तार और ट्रांसफार्मर नहीं मिल पाता है। इसलिए अब मैं विधायक बनूंगा तो सबसे पहले सबसे पहले जो है किसानों की फैक्ट्री को मजबूत करूंगा। पाँचों साल की निधि का पैसा जो है किसानों की फैक्ट्री को मजबूत करने में लगाऊंगा। हर खेत तक खम्मा और तार ले जाने का काम करूंगा।
आपके प्रत्याशी घोषित होने से पहले तमाम तरह की कयासें लगाई जा रही थी, लेकिन आपका टिकट फाइनल हुआ, कैसा महसूस कर रहे हैं? अब क्या संदेश देना चाहते हैं अपने चाहने वालों को, हमारे दर्शकों को, विधानसभा के लोग?
पार्टी ने जो विश्वास मुझ पर रखा, मैं पार्टी के जो विज़न है, पार्टी का जो एजेंडा है, जो घोषणा पत्र में चीज़ें आएंगी, जो हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी के सपने हैं, जो हमारे UttarPradesh के मुख्यमंत्री जी के सपने हैं, उनको हम धरातल पर उतारने का काम करेंगे और पूरी मेहनत से काम करेंगे। और हम लोगों ने जिस विश्वास के साथ में काम किया है यहाँ पर, मतलब अभी आपसे इतनी देर मेरी बात हो रही है, मगर अगर हम लोग काम गिनाते रहेंगे तो लगता है हमें आपको दो घंटे तक इंटरव्यू चलाना पड़ेगा, तब भी काम ख़त्म नहीं होंगे, कम पड़ जाएंगे। तो इसलिए जो काम किया है तो जनता ने विश्वास किया और जनता ने भी जो प्रेम और स्नेह दिया है, और आप तो जानते ही हैं सभी लोग आजकल पार्टी में सर्वे वगैरह कराते हैं, तो उसी की वजह से जो जनता का स्नेह और विश्वास मुझ पर है, तो उसी विश्वास के बल पर जो है पार्टी ने भी मुझ पर विश्वास किया है। इन पाँच सालों में मैंने जनता के बीच में रहकर एक जो वातावरण बनाया है, जो यहाँ पर पिछली जो सरकार के नेता हुआ करते थे, विधायक हुआ करते थे, वो कोटेदारों से पैसा लेते थे, सफाई कर्मचारियों से पैसा लेते थे, टीचरों से पैसा लेते थे, हर चीज़ में थानों से पैसा लेते थे, बिजली विभाग से पैसा लेते थे, मगर इन इस सरकार में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। सफाई कर्मचारियों को गांवों को स्वच्छ रखना पड़ा है, कोटेदारों को जो है गरीब आदमियों को गल्ला बांटना पड़ा है, बिजली विभाग को बढ़िया लोगों को बिजली देनी पड़ी है, थानों में जो है गरीब आदमी की सुनवाई हुई है, गुंडे माफियाओं के ऊपर कार्रवाई हुई है।
शायद इस, इसीलिए मोदी जी कुछ लोगों की आंखों में खटक भी रहे हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद है आपका। jmd news बहुत शुभकामनाएं देता है आपको। तो ये थे हमारे साथ चरखारी विधानसभा से डॉक्टर ब्रजभूषण राजपूत जी, जो कि यहाँ से एक बार पूरे उत्साह के साथ दोबारा से मैदान में डटे हैं और पूरे विश्वास के साथ इस बात का दावा लोगों के सामने कर रहे हैं, वादा लोगों के सामने कर रहे हैं कि अगर इस बार उनको मौका मिला तो पूरी तरीके से चरखारी क्षेत्र में विकास की गंगा बहेगी। कैमरा पर्सन अतुल त्रिवेदी के साथ विवेक दीक्षित, JMD news, Mahoba.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.